Audio Jungle.
नमस्कार, मैं हूं मनीषा, vaish vyapar न्यूज में आपका स्वागत है। नजर डालते व्यापार से जुड़ी कुछ खास खबरों की ओर। तीन दिवसीय नेपाल यात्रा में हुए अपने स्वागत से अभिभूत राष्ट्रपति ने नेपाल सरकार को बधाई दी। वहीं काठमांडू महानगर पालिका के प्रमुख रहे रुद्र सिंह तामांग ने उनका जोरदार स्वागत किया। साथ ही अपने अभिनंदन कार्यक्रम को संबोधित करते हुए मुखर्जी ने भारत और नेपाल के संबंधों से काठमांडू के महत्व के बारे में चर्चा की। वहीं इस मौके पर नेपाल के प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल भी मौजूद थे। हरियाणा पुलिस को मिली बड़ी सफलता। सोनीपत के खरखोदा में नकली सी एम लाइन का इंस्पेक्टर और चालक किया गया गिरफ्तार। दुकानदारों को स्विफ्ट कार पर नीली बत्ती लगाकर नकली फूड एंड सप्लाई इंस्पेक्टर बनकर धमकी देकर मांग रहे थे पैसे। सोनीपत में बी जे पी के नेता प्रदेश युवा मोर्चे के उपाध्यक्ष ने अपने दो सालों को उतारा मौत के घाट। जमीनी विवाद के चलते की गई दोनों हत्याएं। वहीं मौके पर पहुंची पुलिस ने शवों को कब्जे में लेकर जांच शुरू की। पूर्व विधायक उम्मीदवार दिनेश गुप्ता ने छठ पूजा नहाए खाए की अपने क्षेत्रवासियों सहित देशवासियों को दी हार्दिक बधाई। बी जे पी सांसद राम कृपाल यादव ने अपने संसदीय क्षेत्र पाटलिपुत्र के धनरुआ ब्लॉक के वर्णी घाट पर घाट और मसौढ़ी के मनीचक घाट का किया निरीक्षण। टाटा सन्स में मचे घमासान के बीच एक बड़ी खबर आई है। टाटा सन्स में कुछ बड़े पदों पर फेरबदल हो रहे हैं। टाटा बिजनेस एक्सीलेंस ग्रुप को संभालने वाले एस पद्मनाभन को कंपनी का एच आर हेड बनाया गया। साथ ही डॉक्टर मुकुंद राजन को अमेरिका, सिंगापुर, दुबई और चीन के विदेशी कारोबार की अतिरिक्त जिम्मेदारी दी गई। भोपाल में सिमी के संदिग्ध आतंकवादियों के एनकाउंटर और पूर्व सैनिक रामकिशन ग्रेवाल की खुदकुशी पर विपक्ष के सवालों से घिरी केंद्र सरकार पर अब अपने ही निशाने साध रहे हैं। काफी समय से बगावती तेवर अपनाए शत्रुघ्न सिन्हा ने ट्विटर के जरिए भोपाल और दिल्ली में पुलिस और प्रशासन के रवैये को शर्मनाक बताया है। आम आदमी को लगा झटका, तेल कंपनियों ने पेट्रोल का दाम नवासी पैसे और डीजल का छियासी पैसे प्रति लीटर बढ़ा दिया है। पेट्रोल का दाम सितंबर के बाद छठी बार और डीजल का दाम एक महीने में तीसरी बार बढ़ा। आर्थिक शोध संस्था N C A E R ने चालू वित्त वर्ष के दौरान देश की आर्थिक वृद्धि दर सात दशमलव छह प्रतिशत रहने का अनुमान व्यक्त किया है। इसके मुताबिक ग्रामीण मांग बढ़ने और विनिर्माण के मोर्चे पर सकारात्मक संकेत मिलने से आर्थिक वृद्धि दर बेहतर रहेगी। वहीं पिछले वित्त वर्ष के दौरान भी आर्थिक वृद्धि दर सात दशमलव छह प्रतिशत तक रही थी। वित्त मंत्री अरुण जेटली ने ऋण वसूली मामले की तेजी से निपटान पर जोर दिया है। उन्होंने कहा कि बैंकों का कर्ज लेकर समय पर नहीं लौटाने वालों को नैसर्गिक न्याय के सिद्धांत के तहत बचाव के असीमित अवसर नहीं दिए जा सकते।
टबैको प्रोडक्ट्स पर कई सारे बड़े कानून बनाने के बाद सरकार अब बड़ी टबैको कंपनियों को मिलने वाली आर्थिक मदद भी बंद करने वाली है। सरकार पहले ही टबैको प्रोडक्ट्स पर ज्यादा टैक्स लगाकर और वार्निंग का साइज बढ़ाकर टबैको कंपनियों को नुकसान पहुंचा चुकी है। स्वास्थ्य मंत्री ने वित्त मंत्रालय को पत्र लिखकर कहा कि ये तय किया जाए कि सरकार फर्म टबैको कंपनियों में निवेश न करे। मेरे साथ खबरों में फिलहाल इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए vaish vyapar न्यूज। धन्यवाद।
Audio Jungle.